Hello everyone, welcome to my channel Tripti VedAarambh tutorial. Determinants निकालना सीखेंगे हम टू क्रॉस टू और थ्री क्रॉस थ्री वाले determinant का। ओके, कि determinant की वैल्यू हम कैसे फाइंड करते हैं, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सपोज हमारे पास ये टू क्रॉस टू की मैट्रिक्स है। ओके, टू क्रॉस टू का मतलब होता है दो रो हैं और दो कॉलम है। देखिए रो रो ये है रो वन और ये है रो टू और ये है कॉलम वन और ये है कॉलम टू। अब इस टू क्रॉस टू मैट्रिक्स का हमको determinant निकालना है। ओके, तो determinant कैसे निकालते हैं, बहुत ही आसान है। इसका मल्टीप्लाई करिए इसमें, तो वन इंटू फोर, बीच में लगाइए माइनस और इस वाले का मल्टीप्लाई करिए इसमें, यानी टू इंटू थ्री। ओके, तो ये हो जाएगा वन फोर ज़ा फोर और टू थ्री ज़ा हो जाएगा सिक्स, तो फोर माइनस सिक्स आ जाएगा माइनस टू, यानी determinant कितना हुआ इसका, इस वाले मैट्रिक्स का माइनस टू। उसी प्रकार से अगर मैं आपको बताऊं कि minus one two minus three और फोर, इसका आपको determinant निकालना है। ठीक है, तो इसमें भी आपको यही चीज़ करनी है कि इसका करना है आपको इसमें मल्टीप्लाई, तो माइनस वन का करेंगे आप किस में, फोर में मल्टीप्लाई, फिर लगाएंगे बीच में माइनस और फिर आपको क्या करना है, फिर इस वाले का इसमें मल्टीप्लाई करिए, यानी टू का करिए आप किस में, माइनस थ्री। आप यहाँ पर ध्यान दीजिए कि मैं हर नंबर में ब्रैकेट लगा रही हूँ। ये ब्रैकेट लगाने का कारण ये है ताकि आपका माइनस जो है वो आपको साफ साफ उसको आप अब सॉल्व कर सको। ठीक है, अब आप माइनस वन का फोर में मल्टीप्लाई करोगे तो माइनस फोर हो जाएगा और माइनस थ्री का टू में करोगे तो ये वाला माइनस तो पहले से लगा हुआ है। ओके, तो टू का करोगे थ्री में तो ये हो जाएगा सिक्स और ये माइनस लगा हुआ है तो ये माइनस सिक्स। ओके, ये माइनस सिक्स और मैं इसको ब्रैकेट में लिख देती हूँ। ठीक है, तो ये हो जाएगा माइनस फोर और ये माइनस से माइनस कट जाएगा तो प्लस सिक्स हो जाएगा। ओके, तो माइनस फोर प्लस सिक्स आ जाएगा प्लस का टू, तो यानी इस determinant की वैल्यू कितनी आ गई, प्लस टू। अब ये जो determinant थे ये टू क्रॉस टू के थे। अब हम देख लेते हैं थ्री क्रॉस थ्री का determinant. ओके, तो थ्री क्रॉस थ्री का मैं कोई भी एक determinant यहाँ पर एज्यूम कर लेती हूँ। मैंने माना थ्री क्रॉस थ्री का determinant यहाँ पर, देखिए ये क्वेश्चन है, इसका हमें determinant फाइंड करना है। ओके, तो देखिए हम कैसे फाइंड करेंगे इसका determinant. सबसे पहले नंबर लिखना है आपको ये टू, जो फर्स्ट वाला नंबर है। ठीक है, फर्स्ट वाला नंबर आपको लिखना है। ठीक है, फर्स्ट वाले नंबर को आप छुपाएंगे, यहाँ से छुपाया, यहाँ से छुपाया, जो भी चीज़ें आपको दिख रही है वो आप यहाँ पर लिख डालिए। ठीक है, छुपाने के बाद आपको क्या दिखा, टू वन टू फोर। देखिए ध्यान से, इसको छुपाया, इसको छुपाया, टू को छुपाइए हर तरीके से, एक बार रो से छुपाइए ऐसे और एक बार कॉलम से छुपाइए ऐसे। तो क्या दिख रहा है आपको, ये चारों वैल्यू, तो ये चारों वैल्यू आप लिख दीजिए इसमें। गॉट it, यहाँ तक किया आपने। उसके बाद आप सेकंड नंबर लिखिए, तो सेकंड नंबर क्या है, वन। आप एक बार आपने टू लिख दिया, अब आप लिखिए वन, तो मैंने वन लिख दिया यहाँ पर। ठीक है, लेकिन इस वन को लिखने से पहले यहाँ बीच में माइनस लगाना है। ठीक है, क्यों, क्योंकि पहले प्लस लगता है, फिर माइनस लगता है, फिर वापस प्लस आता है। ठीक है, तो माइनस लगाना है और इस वन को आप छुपाएंगे, इसको छुपाया यहाँ से और यहाँ से, वन को ऐसे छुपाएंगे एक बार और फिर कॉलम से छुपाएंगे, तो क्या दिख रहा है, थ्री वन और वन फोर, तो ये यहाँ पर हमें लिख देना है three one one four. Got it. तो इस तरीके से आपको ये यहाँ लिख देना है।
देखिए मैं फिर से लिख देती हूँ थ्री वन वन फोर। उसके बाद आपको ये तीसरा वन लिखना है तो प्लस वन, इसको आप प्लस लगाएंगे, क्यों? क्योंकि मैंने आपको बताया एक प्लस आएगा, एक माइनस आएगा, फिर एक प्लस आएगा। ओके, अब इस वन को छुपाइए यहाँ से और यहाँ से, तो क्या दिखा थ्री टू वन टू। ओके, तो ये लिख दीजिए थ्री टू वन टू। देखिए समझ में आया बात, इसको छुपाया इसको छुपाया तो ये चारों जो है वो यहाँ लिखे, गॉट it. फिर बीच वाले को छुपाया तो ये जो दो, ये दो, ये चीज़ें यहाँ लिखी। ओके, उसके बाद तीसरे वाले को छुपाएंगे आप तो ये बनेगा three two one two. Okay, यहाँ तक कर लिया। अब इसको मल्टीप्लाई कर दीजिए, मल्टीप्लाई यानी ये तो determinant बना, ये मैंने अभी आपको ऊपर बताया कैसे सॉल्व करते हैं इसको। ये देखिए ये बताया ना मैंने, बिल्कुल ऐसे ही जैसे ये सॉल्व किया है बिल्कुल इसी प्रकार से हमें सॉल्व करना है। तो यहाँ पर भी इसको सॉल्व कर लीजिए। देखिए टू का करेंगे फोर में तो टू फोर ज़ा कितना हो जाएगा एट। देखिए इसका इसमें करेंगे तो टू फोर ज़ा एट माइनस टू, वन का करेंगे टू में तो वन टू ज़ा टू, फिर minus one as it is, three का करेंगे फोर में तो थ्री फोर ज़ा कितना हो जाएगा ट्वेल्व, माइनस वन का करेंगे वन में तो वन वन ज़ा वन, फिर प्लस वन ये वाला one as it is. Okay, फिर उसके बाद थ्री टू ज़ा सिक्स और टू वन ज़ा टू, माइनस का बीच में। ओके, तो ये टू एट माइनस टू हो जाएगा six, minus one twelve minus one हो जाएगा eleven, plus one six minus two जो है वो हो जाएगा आपका फोर। ओके, तो अब मल्टीप्लाई करिए टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व माइनस वन इलेवन ज़ा इलेवन प्लस वन फोर ज़ा फोर। ओके, अब इसको आप हल करिए तो देखिए यहाँ पर प्लस बारह है और ये है प्लस का चार, तो प्लस बारह और प्लस चार और माइनस ग्यारह। देखिए नंबर के सामने वाला साइन उस नंबर का होता है, तो यानी प्लस बारह प्लस चार और माइनस का ग्यारह। ओके, तो अब बारह और चार कितने हो जाएंगे सोलह माइनस ग्यारह, सोलह माइनस ग्यारह कितने हो जाएंगे पाँच, तो यानी उस determinant का आंसर कितना आ गया पाँच आ गया। ओके, उसी प्रकार से आप लोग एक क्वेश्चन आपको मैं दे रही हूँ वो सॉल्व करिए और उसका आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करके ज़रूर बताइएगा। One one five, one minus one two और थ्री टू ज़ीरो। ओके, इसका determinant मुझे फाइंड करके कमेंट बॉक्स में मेंशन करें। अगर video helpful लगी हो तो प्लीज़ लाइक करें और चैनल पर मैथ्स के और दूसरे दूसरे फिजिक्स के काफ़ी सारे PLAYLIST हैं तो उनको ज़रूर देखें चैनल में, आपकी शायद कोई हेल्प हो जाए। और अगर video helpful लगा हो तो प्लीज़ शेयर करें। Thank you for watching.